हेलो इन्वेस्टर्स, तो आज की वीडियो में हम एक बार फिर से बात करने जा रहे हैं waaree renewable technologies limited के बारे में। स्टॉक की आज की मार्केट की प्राइस की बात करें तो फिलहाल ये स्टॉक हमें one thousand nine hundred and twenty six rupees पर ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है और आज भी स्टॉक में हमें एक टू परसेंट का डाउनफॉल होते हुए नजर आ रहा है। जहाँ पे रिसेंटली पिछले कुछ वीक से आप कंपेयर करोगे तो स्टॉक कंटिन्यूसली हमें टू थाउजेंड फिफ्टी रुपीज़ से वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड इसी रेंज के आसपास एक कॉन्सॉलिडेशन में देखने को मिल रहा है, जिसके चलते स्टॉक में हमें कोई बड़ी तेज़ी काफ़ी लंबे समय से देखने को नहीं मिल रही। जहाँ पे रिसेंटली जून के महीने में स्टॉक हमें एम एस सी आई इंडेक्स में भी एंटर हुआ है, जिसके चलते क्वार्टर फोर के results में जो एफ आई और जो डी एस की होल्डिंग थी, जो कि अराउंड हमें एफ आई की ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी परसेंट की देखने को मिल रही थी, और साथ ही जो डी एस की थी होल्डिंग थी जो कि अराउंड हमें ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टेन परसेंट की देखने को मिली। तो अभी इसका जो क्वार्टर वन का रिजल्ट है जो कि अराउंड हमें जुलाई के एंडिंग वीक में देखने को मिलेगा या उसके पहले भी देखने को मिलते हुए नजर आ सकता है। और इस बार जो शेयर होल्डिंग पैटर्न उसमें मैं डेफिनेटली एक बड़ा चेंज भी होते हुए नजर आ सकता है, जहाँ पे एफ आई और डी एस दोनों अपनी होल्डिंग यहाँ पे ओपन मार्केट से बढ़ाते हुए नजर आ सकते हैं। क्योंकि आप क्वार्टर फोर के results को कंपेयर करोगे तो स्टॉक के क्वार्टर फोर का results में हमें सभी का सभी काफ़ी अच्छा देखने को मिला था, जहाँ पे कंपनी का नेट रेवेन्यू, नेट प्रॉफिट जो कि अराउंड हमें 54 करोड़ का देखने को मिला, सभी का सभी हमें अच्छा देखने को मिला। एक्सपेक्ट जो ऑपरेटिंग मार्जिन है उसमें हमें थोड़ा डाउनफॉल देखने को मिला, उसके बावजूद स्टॉक में हमें सभी के सभी काफ़ी अच्छे यहाँ पे पॉजिटिव पॉइंट नजर आ रहे हैं। और जैसे कि स्टॉक काफ़ी लंबे समय से हमें कोई बड़ी तेज़ी में यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है, तो यहाँ से काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि बजट के आने वाले कुछ दिनों के बाद ही हमें इसका क्वार्टर वन का रिजल्ट्स भी देखने मिला है। तो आने वाले थोड़े दिनों के बाद स्टॉक में हमें एक बड़ी तेज़ी यहाँ पे हंड्रेड परसेंट देखने को मिलती हुई नजर आएगी, क्योंकि एक बार क्वार्टर वन के results में अगर कंपनी ने एक अच्छा खासा नेट रेवेन्यू यहाँ पे जनरेट कर लिया, क्योंकि रिसेंटली कंपनी को काफ़ी बड़े-बड़े ऑर्डर्स मिले जिसको कंपनी कंटिन्यूसली, अ, कंप्लीट भी करती हुई नजर आ रही, जिसके चलते कंपनी में हमें एक अच्छा खासा नेट रेवेन्यू और एक अच्छा खासा प्रॉफिट तो हंड्रेड परसेंट क्वार्टर वन के results में देखने को मिलेगा और वहाँ से स्टॉक में हमें एक अच्छी खासी रैली फिर से स्टार्ट होते हुए नजर आने वाली है। और फिलहाल देखा जाए तो स्टॉक का जो डिलीवरी वॉल्यूम है वो भी डे बाय डे काफ़ी तेज़ी से यहाँ पे कम होते हुए नजर आ रहा है। जहाँ पे रिसेंटली पिछले दो तीन दिनों से आप कंपेयर करोगे तो स्टॉक में हमें कोई बड़ी डील्स यहाँ पे होते हुए नजर नहीं आ रही। जहाँ पे जितनी भी जो लास्ट डील्स हुई वो सभी की सभी हमें सेकेंड जुलाई के पहले ही देखने को मिले। जहाँ पे जो वन करोड़ की एक बड़ी डील हमें देखने को मिली थी, एक फोर करोड़ की डील देखने को मिली, फिर वन पॉइंट फोर्टी फोर करोड़ की एक बड़ी डील देखने को मिली थी सेकेंड जुलाई को, और उसके पहले वन फर्स्ट जुलाई को हमें बड़ी बड़ी यहाँ पे डील्स होते हुए नजर आ रही थी। फिलहाल ये भी एक मेन रीज़न है जिसके चलते स्टॉक में हमें कोई बड़ी तेज़ी देखने को नहीं मिल रही। और जैसे कि आपको मैंने कल के वीडियो में भी बोला था कि फिलहाल स्टॉक में हमें एक अच्छी खासी सेलिंग होते हुए नजर आई, जिसके चलते स्टॉक में हमें एक अच्छा खासा सेलिंग प्रेशर भी यहाँ पे देखने को मिलते हुए नजर आ रहा है।
और फिलहाल देखा जाए तो स्टॉक में कोई बड़ी तेज़ी नहीं देखने का एक दूसरा मेन रीज़न है, वो है स्टॉक का पीए रेशो, जो कि ऑलरेडी हमें काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे हाई देखने को मिल रहा है। और जैसे कि आपको हमने पिछले कुछ वीडियोस में भी बोला था कि स्टॉक में जो रिसेंटली एक जो बड़ी तेज़ी देखने को मिली थी, जहाँ से स्टॉक हमें कंटिन्यूसली अपर सर्किट लगा रहा था, जिसके चलते स्टॉक का जो पी रेशो जो कि अराउंड हमें 137 के अराउंड देखने को मिल रहा है। और ये काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि क्वार्टर वन के रिजल्ट के बाद इसमें हमें थोड़ा डाउनफॉल देखने को मिले, जहाँ से स्टॉक में हमें फिर से एक अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिले, क्योंकि एक अच्छा पी रेशियो जो कि अराउंड हमें 60 और 70 के अराउंड देखने को मिलता है। और रिसेंटली जो Waaree रिन्यूएबल टेक्नोलॉजी का जो पी रेशियो काफ़ी ज़्यादा हमें देखने को मिला, जहाँ पे आप कंपेयर करोगे अडानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड का, जिसका भी पी रेशियो हमें काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे हाई देखने को मिल रहा है, जहाँ पे अडानी ग्रीन एनर्जी का अराउंड हमें 254 के अराउंड देखने को मिलता है, जहाँ पे रिसेंटली पिछले छः महीनों से आप नोटिस करोगे तो अडानी ग्रीन एनर्जी में भी हमें कोई बड़ी तेज़ी देखने को नहीं मिली, क्योंकि इसका भी जो पी रेशो वो हमें काफ़ी ज़्यादा हाई देखने को मिल रहा है। तो ये कुछ ऐसे रीजंस भी होते हैं जो कि स्टॉक के प्राइस को अफेक्ट करते हैं। और जैसे कि आप कंपेयर करोगे Waaree रिन्यूएबल टेक्नोलॉजी को और अडानी ग्रीन को, तो अडानी ग्रीन के जो फंडामेंटल्स है वो डे बाय डे काफ़ी ज़्यादा हमें अच्छे देखने मिलते हैं। कंपनी की ग्रोथ भी काफ़ी तेज़ी से बढ़ते हुए नजर आ रही है। कंपनी की जो ऑर्डर बुक है वो भी हमें Waaree रिन्यूएबल टेक्नोलॉजी से काफ़ी अच्छी खासी देखने को मिलती है। लेकिन उसके बाद भी अडानी ग्रीन के प्राइस के ऊपर आप नज़र डालोगे तो अभी भी इसका जो प्राइस है वो हमें Waaree रिन्यूएबल टेक्नोलॉजी से काफ़ी ज़्यादा कम देखने को मिल रहा है। तो इसके पीछे जो मेन रीज़न है वो है पी रेशो। और जैसे कि क्वार्टर वन के results जो कि आने वाले कुछ दिनों में हमें यहाँ पे देखने को मिलेगा, जहाँ से काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि स्टॉक का जो पी रेशियो उसमें हमें थोड़ी गिरावट देखने को मिले, जिसके चलते स्टॉक में फिर से हमें एक बड़ी तेज़ी यहाँ पे आते हुए नजर आएगी शॉर्ट टर्म में। तो आज के लिए बस इतना ही। Waaree रिन्यूएबल टेक्नोलॉजीज लिमिटेड में जैसे कोई लेटेस्ट अपडेट या जैसे कोई latest news होगी तो आपको हमारे चैनल पे सबसे पहले वीडियो देखने को मिलेगी। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पे न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते अगले वीडियो में। Thank you.